नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
मंत्रियों में विभागों का हुआ बंटवारा, हेमंत सोरेन के भाई को बड़ी जिम्मेदारी। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने शुक्रवार को मंत्रिमंडल विस्तार तथा मंत्रियों के शपथ ग्रहण के बाद शाम में विभागों का भी बंटवारा कर दिया है। गृह कार्मिक सहित वैसे विभाग मुख्यमंत्री ने अपने पास रखे हैं जो किसी मंत्री को आवंटित नहीं किए गए हैं। इनमें उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग तथा स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग भी शामिल है। सत्यानंद भोक्ता तथा मिथिलेश ठाकुर को इस बार एक एक अतिरिक्त विभाग क्रमशः उद्योग तथा उत्पाद एवं मद्य निषेध भी मिला है। वहीं आलमगीर आलम, रामेश्वर उरांव, बादल बन्ना गुप्ता तथा हफीजुल हसन के विभाग में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। बेबी देवी को उत्पाद एवं मद्य निषेध की जगह महिला एवं बाल विकास विभाग की जिम्मेदारी मिली है। पहली बार मंत्री बने हेमंत सोरेन के छोटे भाई बसंत सोरेन को पथ निर्माण, भवन निर्माण तथा जल संसाधन जैसे महत्वपूर्ण विभाग दिए गए हैं। वहीं दीपक बिरुआ को वैसे विभाग दिए गए हैं जो हेमंत सरकार में चंपई सोरेन के पास थे। बता दें, मंत्रिमंडल समन्वय विभाग द्वारा शुक्रवार को ही रात में विभागों के आवंटन संबंधी अधिसूचना में आंशिक संशोधन किया गया। दो दिनों में मंत्री नहीं बनाया गया तो कड़ा कदम उठाऊंगा, बैद्यनाथ राम। चंपई सोरेन सरकार का मंत्रिमंडल विस्तार कार्यक्रम विवादों के घेरे में आ गया है। राज्य सरकार ने शुक्रवार को नए मंत्रियों की जो सूची राजभवन के भेजी थी उनमें झामुमो कोटे के लातेहार विधायक बैद्यनाथ राम का नाम भी शामिल था। मंत्रियों के शपथ ग्रहण कार्यक्रम की राजभवन में सभी तैयारियां पूरी थी। राजभवन के बाहर मीडिया कर्मियों की भीड़ भी जमा हो गई थी। अंतिम समय तक सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन अचानक बैद्यनाथ राम का नाम मंत्रियों की सूची से कट गया। झामुमो विधायक को चंपई सरकार मंत्रियों मंडल में बारहवें मंत्री के रूप में शामिल किया गया था। इससे नाराज बैद्यनाथ राम ने अपनी ही सरकार को कड़ी चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि अगले दो दिनों में उन्हें मंत्री नहीं बनाया गया तो वे कड़े कदम उठाएंगे। हेमंत सोरेन को रात में मिला रोटी, भुजिया और दूध। जमीन घोटाले मामले में जेल गए हेमंत सोरेन का ठिकाना अब बिरसा मुंडा जेल बन गया है। गुरुवार दोपहर तीन बजकर दस मिनट पर वह जेल पहुंचे। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा के अपर डिवीजन में हेमंत सोरेन को रखा गया है। वहां पर उन्हें जरूरत के हिसाब से सारी चीजें उपलब्ध कराई गई थी। जानकारी के अनुसार जेल में प्रवेश करने के बाद उनकी एंट्री हुई। इसके बाद उनका रजिस्ट्रेशन दो सौ इकतीस नंबर पर हुआ, जिसके बाद वह जेलर के कार्यालय में गए। वहीं कुछ देर रुकने के बाद हेमंत सोरेन सीधे अपने सेल में चले गए। उनकी सेवा में तीन बंदियों को लगाया गया था। हेमंत के सेल पहुंचते ही तीनों सेवादार ने अपना परिचय दिया। जानकारी के अनुसार हेमंत सोरेन ने दूध रोटी खाने की इच्छा जताई, जिसके बाद जेल प्रशासन की तरफ से उन्हें रात के खाने में दूध रोटी और आलू का भुजिया दिया गया, जिसे वह खाकर अपने कमरे में टहलते रहे। रात दस बजे तक यही स्थिति रही।
खूंटी में सड़क हादसे में ड्राइवर समेत चार मजदूरों की मौत। Jharkhand के खूंटी जिले के कर्रा थाना क्षेत्र की घुनसुली पंचायत अंतर्गत के चापी हेंसला मोड़ के गिरजाघर और संत जेवियर स्कूल के समीप शुक्रवार की सुबह सड़क हादसे में चार लोगों की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि तेज रफ्तार के कारण चिप्स लदी हाईवा और बालू लदी टर्बो की सीधे भिड़ंत हो गई। इसमें चार लोगों की जान चली गई। ये सभी टर्बो की कैबिन में बैठे हुए थे। परिजनों के अनुसार सभी टर्बो में काम कर अपना जीवन यापन कर रहे थे। सड़क हादसे के बाद हाईवा का चालक और खलासी फरार हो गया है। जानकारी के अनुसार बालू लदी टर्बो धोलबा की ओर से आ रही थी। इसी क्रम में विपरीत दिशा से आ रही चिप्स लदी हाईवा से जोरदार टक्कर हो गई। जंगल में लकड़ी चुनने गई बुजुर्ग महिला की आईडी से मौत। Jharkhand में पुलिस और सुरक्षा बल के जवान नक्सलियों के सफाई के लिए लगातार अभियान चला रहे हैं, तो वहीं नक्सली भी उन्हें निशाना बनाने के लिए तरह तरह के हथकंडे अपना रहे हैं। इनमें कई बार बेगुनाह ग्रामीणों की मौत हो जाती है। एक बार फिर कोल्हान रिजर्व फॉरेस्ट में एक बुजुर्ग महिला की आईडी ब्लास्ट से मौत हो गई है। वहीं तुम्बाहाका पाता तोरुब जंगल में नक्सलियों एवं सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ जारी है। पुलिस ने बताया है कि कोल्हान रिजर्व फॉरेस्ट क्षेत्र के गोइलकेरा थाना अंतर्गत मारादरी जंगल में लकड़ी चुनने गई एक वृद्धा की आईडी ब्लास्ट में मौत हो गई है। जे एस एस सी C G L प्रश्न पत्र लीक मामले में हिरासत में लिए गए पांच छात्रों के मोबाइल से डाटा गायब। Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार तेईस प्रश्न पत्र लीक मामले में शामिल पांच छात्रों को हिरासत में लेकर एस I T पूछताछ कर रही थी। जांच में यह बात सामने आई है कि उन्होंने सोशल साइट के जरिए प्रश्न पत्र दूसरे को भेजा था। प्रारंभिक जांच में एस I T ने पाया है कि इन पांचों के मोबाइल से कई डाटा गायब हैं, इसलिए इन पांचों के मोबाइल को एस I T ने फोरेंसिक जांच के लिए भेजा है। पांचों को एस I T शुक्रवार को नोटिस देकर छोड़ेगी। नोटिस के तहत इनमें बॉन्ड भरवाया गया है कि जांच के दौरान जब भी जरूरत होगी उन्हें एस I T के बुलाने पर आना होगा। मातृत्व वंदना योजना में शिथिलता बरतने पर दो एस एल को शोकाज। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने समाहरणालय के सभागार में शुक्रवार को समाज कल्याण विभाग द्वारा किए जा रहे कार्यों की समीक्षा की। सभी सी डी पी ओ एवं एस एल से पोषाहार वितरण की जानकारी ली तथा सभी को ससमय शत प्रतिशत पोषाहार वितरण सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। उन्होंने सभी सी डी पी ओ को उनके क्षेत्र अंतर्गत आंगनबाड़ी केंद्रों को नियमित रूप से संचालित करने की बात कही है। उपायुक्त ने मातृत्व वंदना योजना की प्रखंडवार समीक्षा की। उन्होंने एस एल से दिए गए लक्ष्य के विरुद्ध अचीवमेंट की जानकारी ली है। इस कार्य में शिथिलता बरतने को लेकर छतरपुर के दो एस एल को शो काज किया गया। वहीं बायोमेट्रिक में अटेंडेंस कम रहने के कारण पाटन के भी एक एस एल को शो काज किया गया है।
कम समय में हेमंत बाबू के अधूरे कार्यों को करना है पूरा, चंपई सोरेन। मंत्रिमंडल विस्तार के बाद राजभवन में मीडिया से बात करते हुए मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि कम समय में हेमंत बाबू के सारे अधूरे कार्यों को पूरा करना है। यह चुनौती है, मगर सारे काम होंगे। सभी को पीने का पानी मिले, गरीबों को आवास मिले, खाना मिले, युवाओं को रोजगार मिले, ग्रामीण क्षेत्रों का विकास हो, शहर का विकास हो, झारखंडियों का मान सम्मान बढ़े, रोड, नाली, बिजली सभी को मिले, यही सरकार की सोच रही है। हर दिन हम लोगों जन कल्याणकारी योजनाओं पर ही काम कर रहे हैं। यहाँ का सामाजिक, आर्थिक, शिक्षा, पानी, बिजली, यहाँ का स्वाद, हर परिवार को पानी, गांव से लेकर शहर तक पीने का पानी। सौ यूनिट बिजली हमने इक्कीस लाख कंज्यूमरों को दिया, जिसे अब हमने एक सौ पच्चीस यूनिट कर दिया है। अब तीस लाख कंज्यूमरों को इसका लाभ मिलेगा। झामुमो कार्यकर्ताओं के उपवास का दूसरा दिन। रांची के मोराबादी स्थित बापू की प्रतिमा के समक्ष दूसरे दिन भी झामुमो रामगढ़ जिला अध्यक्ष विनोद किस्कू के नेतृत्व में उपवास कार्यक्रम हुआ। कार्यक्रम में रांची जिला अध्यक्ष मुश्ताक आलम के नेतृत्व में रांची जिला समिति भी शामिल हुई। इस अवसर पर रामगढ़ जिला अध्यक्ष विनोद किस्कू ने कहा है कि Jharkhand के युवा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को जनता ने पाँच साल के लिए बहुमत दिया था और वह साढ़े तीन करोड़ जनता के घर घर तक योजनाओं को पहुंचाने का काम कर रहे थे। इसी को देखते हुए भाजपा और केंद्र सरकार द्वारा साजिश के तहत उनको जेल भेज दिया गया। Jharkhand में तीन सौ मेगावाट बिजली की कमी। Jharkhand में पिछले कई दिनों से मांग के अनुरूप बिजली नहीं मिल पा रही है। प्रतिदिन लगभग तीन सौ मेगावाट बिजली की कमी होती है। इस वजह से सुबह और शाम में राज्य के कई हिस्सों में लोड शेडिंग कर आपूर्ति करनी पड़ती है। ग्रामीण इलाकों में इसका खासा असर देखा जा रहा है। वहां औसतन दस से बारह घंटे ही बिजली मिल पा रही है, जबकि शहरी क्षेत्र में अठारह से बीस घंटे में बिजली मिल रही है। गौरतलब है कि Jharkhand को इस समय चौदह सौ से लेकर पंद्रह सौ मेगावाट बिजली मिल रही है, जबकि जरूरत सत्रह सौ से लेकर अठारह सौ मेगावाट की है। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने केंद्र सरकार के पावर एक्सचेंज से तीन सौ मेगावाट अतिरिक्त बिजली की मांग की है। इसके लिए लगातार पत्राचार भी किया जा रहा है। Jharkhand के बैंकों में बढ़ रहा एन पी ए। बैंक से कर्ज लेकर नहीं लौटाने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है। इससे बैंकों का नॉन परफॉर्मेंस एसेट बढ़ रहा है। इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक राज्य के बैंकों का एन पी ए चौहत्तर सौ अट्ठाईस पॉइंट जीरो छः करोड़ रुपए तक पहुंच चुका है। इतनी रकम लोगों ने नहीं लौटाई है, इसे लेकर चिंता जताई गई। सबसे अधिक एन पी ए सूक्ष्म, लघु एवं मध्य उद्योग क्षेत्र का है। एम एस एम ई का एन पी ए चौंतीस सौ उनहत्तर पॉइंट चौवालीस करोड़ रुपए है। वहीं एन पी ए के मामले में दूसरा स्थान कृषि क्षेत्र का है। इस क्षेत्र में बैंकों का तेईस सौ छियालीस पॉइंट छः चार करोड़ रुपए का एन पी ए है।
सुरक्षा बलों के हाथ से निकला पच्चीस लाख का इनामी रघुनाथ हेम्ब्रम का दस्ता। बोकारो में योगेश्वर बिहार व चट्टोचट्टी थाना के जंगली क्षेत्र में दो दिनों तक चले सुरक्षा बलों के नक्सल विरोधी अभियान में पच्चीस लाख का इनामी स्पेशल एरिया कमांडेंट सदस्य रघुनाथ हेम्ब्रम उर्फ निर्भय उर्फ चंचल उर्फ वीरसेन का दस्ता भाग निकला है। हालांकि सुरक्षा बलों ने नक्सलियों के कैंप को ध्वस्त किया है, जहां से भारी मात्रा में कारतूस व नक्सलियों के उपयोग के सामान आदि मिले हैं। सुरक्षा बलों का अभियान जारी है। पुलिस मुख्यालय से मिली जानकारी के अनुसार तेरह फरवरी को सूचना मिली थी कि रघुनाथ हेम्ब्रम का दस्ता सक्रिय है। दस्ते में करीब चालीस सदस्य हैं जो किसी बड़ी घटना को अंजाम देने वाले हैं। उक्त दस्ते के साथ एक करोड़ का इनामी सेंट्रल कमेटी सदस्य प्रयाग मांझी उर्फ विवेक भी है। बीस फरवरी से Jharkhand में फिर बदलेगा मौसम। Jharkhand में मौसम एक बार फिर करवट लेते नजर आ रहा है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान अधिकारी सतीश चंद्र मंडल के अनुसार Jharkhand में बीस फरवरी से आंशिक बादल छाए रहेंगे। बीस फरवरी से पहले मौसम साफ रहेगा। राज्य में अगले दो दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री गिरावट हो सकती है। इसके बाद उन्नीस फरवरी से इसमें धीरे धीरे तीन से चार डिग्री की वृद्धि होने की संभावना है। इस दौरान सुबह में कोहरे के बाद आसमान साफ और मौसम शुष्क रहेगा। पिछले चौबीस घंटे में राज्य में कहीं कहीं पर हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा हुई है। सबसे अधिक वर्षा अट्ठाईस पॉइंट दो एम एम चाकुलिया पूर्वी सिंहभूम में दर्ज किया गया है। छब्बीस हजार शिक्षक भर्ती में इस शर्त के साथ होगी नियुक्ति। सहायक आचार्य के छब्बीस हजार एक पदों पर होने वाली नियुक्ति में Jharkhand के रहने वाले ऐसे अभ्यर्थियों को परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति दे दी गई है जो केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा या पड़ोसी राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण हैं। लेकिन इसमें यह शर्त रखी गई है कि संबंधित अभ्यर्थी को नियुक्ति के तीन वर्ष के भीतर एवं पहले उपलब्ध अवसर में Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इसे लेकर Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा के विज्ञापन में संशोधन किया है। यह संशोधन हाल ही में Jharkhand उच्च न्यायालय के आदेश पर नियुक्ति नियमावली में हुए बदलाव के बाद किया गया है। Jharkhand सरकार के सामने नया संकट, बारह विधायक नाराज। कांग्रेस के सहयोग से Jharkhand में चल रही चंपई सोरेन सरकार के सामने नई मुश्किल खड़ी हो गई है। Jharkhand कांग्रेस में मंत्री पद को लेकर फूट पड़ती दिख रही है। कांग्रेस के दर्जन भर विधायक पुराने चेहरे को ही दोबारा मंत्री बनाए जाने को लेकर नाराज हैं। इरफान अंसारी, अंबा प्रसाद, बिक्सल कोगड़ी, दीपिका पांडे सहित ज्यादातर विधायक इस गुट का हिस्सा हैं। इस विरोधी खेमे ने आलमगीर आलम और अन्य तीन पुराने मंत्रियों की जगह नए चेहरे को मौका देने की मांग की थी। बताया जा रहा है कि विरोधी कांग्रेस विधायक शपथ ग्रहण समारोह का बहिष्कार करने का मन बना चुके थे। कांग्रेस के Jharkhand प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने गेस्ट हाउस में विधायकों के साथ बैठक की और उन्हें समारोह में शामिल होने के लिए मनाया। धन्यवाद।